Over valued of stock. आपके बुक में एक क्वेश्चन है इलस्ट्रेशन नंबर 21 जो कि मैंने छुड़वाया था, बस यही रह गया था। इसके अंदर एक कॉन्सेप्ट आता है ओवर वैल्यूड ऑफ स्टॉक का। ओवर वैल्यूड ऑफ स्टॉक का मतलब क्या है ये भी देखते हैं एक बार, और इसका क्या ट्रीटमेंट होगा वो भी समझेंगे हम। सबसे पहले ओवर वैल्यूड का मतलब होता है मैंने स्टॉक को एक्स्ट्रा लिख दिया है। एक्स्ट्रा का मतलब सपोज मेरा स्टॉक था 100 रुपए का, लेकिन गलती से मैंने इसको 120 रुपए लिख दिया है, यानी जो स्टॉक का एक्चुअल वैल्यू था उसको मैंने बढ़ा के लिख दिया है। अब इसको ठीक कैसे किया जाए, आपको सबसे पहले मैं कुछ ट्रेडिंग और पी एंड एल बना के दिखाता हूं। मैं मान लो मैंने 31/3/2001, ध्यान से देखना, यहां पे एक ट्रेडिंग अकाउंट है और यहां पे एक बैलेंस शीट है। ट्रेडिंग अकाउंट में यहां पे ओपनिंग स्टॉक होगा और यहां बाय सेल्स होगा और परचेज होगा। मान लो ओपनिंग स्टॉक 100 रुपए, सेल्स 1000 रुपए का है और परचेज जो है वो 300 रुपए का है। एंड बाय साइड में हमारा क्लोजिंग स्टॉक होगा
भैया तीन सौ या तीन?
300 रुपए। क्लोजिंग स्टॉक हो गया हमारा 200 रुपए का। यहां से हमारा आंसर क्या निकलेगा, ग्रॉस प्रॉफिट। ये 1200 रुपए है, ये भी 1200, और यहाँ पे ग्रॉस प्रॉफिट जीपी निकल जाएगा। 1200 में से 400 माइनस कर देंगे 800, और फाइनली जीपी बाय साइड में आ जाएगा बाय ग्रॉस प्रॉफिट, और ये आ गया 800। और यहाँ पे लिखेंगे टू साइड में सैलरी, सैलरी सपोज करो 100 रुपए लिख दिया। अब इसका टोटल क्या आ गया, 800 रुपए, इसका टोटल 800 रुपए। यहां पे एनपी निकल के आ जाएगा और एनपी 700, ट्रेडिंग अकाउंट जो आपने बनाया हुआ है। और इसके बाद ये मैंने बनाया आपके सामने बैलेंस शीट। यहां पे पहले से कैपिटल यहाँ पे पहले से कैपिटल दो हज़ार रुपए का है, ये नेट प्रॉफिट इसमें आके प्लस हो जाएगा और ये आ गया सात सौ, यानी कैपिटल हो गया दो हज़ार सात सौ रुपए का, कैपिटल हो गया दो हज़ार सात सौ। ये मैंने सारा डिटेल जो था वो मैंने डिटेल यहाँ पे बनाया हुआ है दो हज़ार दस का, दो हज़ार दस का मान लेते हैं इसे, दो हज़ार दस का, ठीक है। सारा का सारा डिटेल मैंने बनाया हुआ है दो हज़ार दस का। दो हज़ार दस का एक मैंने ट्रेडिंग पी एंड एल और एक बैलेंस शीट। अब दो हज़ार ग्यारह में आते हैं। दो हज़ार ग्यारह में भी मैं एक ट्रेडिंग पी एंड एल और बैलेंस शीट बना लेता हूं। ये दो हज़ार ग्यारह का है। अब दो हज़ार ग्यारह में ओपनिंग स्टॉक, क्या बता सकते हो ओपनिंग स्टॉक क्या होगा दो हज़ार ग्यारह में? जो दो हज़ार दस का क्लोजिंग होगा यानी दो सौ रुपए। यहां का कैपिटल क्या होगा दो हज़ार ग्यारह का, जो ये कैपिटल क्लोजिंग है ये सत्ताईस सौ, यानी दो हज़ार दस और ग्यारह में कनेक्टेड है ये दोनों आइटम। बाकी यहां का परचेज क्या होगा वो ऐसा नहीं है कि पिछले वाले परचेज को देख के आप बता दो। बाकी यहाँ पे सेल्स क्या होगा हम नहीं बता सकते, लेकिन हाँ ओपनिंग स्टॉक यहाँ का हम जरूर बता पाएंगे और यहाँ का कैपिटल बता पाएंगे, क्योंकि यहाँ का जो क्लोजिंग होगा अगले साल का ओपनिंग होगा और जो स्टॉक होगा वो होगा। यहाँ पे लिखा मैंने परचेज हजार रुपए और मैंने लिख दिया सेल्स दो हजार रुपए, दो हजार रुपए ये आ गया, दो हजार रुपए ये आ गया, और यहां भी क्लोजिंग स्टॉक डाल देता हूं मैं तीन सौ रुपए सपोज, तो ये आ गया तेईस सौ। तेईस सौ में से बारह सौ माइनस कर दे अगर हम, तो जीपी फिर से आ गया ग्यारह सौ। बाय आ जाएगा हमारा जीपी कितने का, ग्यारह सौ रुपए का। जब बाय साइड में जीपी आ गया तो फिर से हम यहाँ पे मान लो टू सैलरी लिख देता हूं मैं तीन सौ रुपए, यानी अब मेरा फिर से तीन सौ या चार सौ कर देते हैं, प्रॉफिट क्या आ गया सात सौ एंड नेट प्रॉफिट। अगेन ये जाके इसमें नेट प्रॉफिट अब मैं 2012 की बात करता हूं, 2012 में क्या हमें ओपनिंग स्टॉक पता चल पाएगा? पता चल जाएगा। क्या होगा 2012 का ओपनिंग स्टॉक एंड 2012 का कैपिटल भी पता चल जाएगा। अब जब मैं 2011 में पहुंचा, पहुंचने के बाद मुझे रियलाइज हुआ कि 2010 में मैंने कुछ गलती करा हुआ है। गलती ये करा हुआ है कि मैंने ये जो यहां का क्लोजिंग स्टॉक है ना, ये मैंने 100 रुपए एक्स्ट्रा लिख दिया था। मुझे कब पता चला ये बात? 2011 में। मैं 2010 में तो जा नहीं सकता, मैं जो भी रेक्टिफाई एंट्री करूंगा 2011 में करूंगा। अब अगर मैंने पिछले साल का क्लोजिंग स्टॉक ज्यादा लिखा है, यहां पे लिखना कितना चाहिए था? 100। अगर 100 लिखता तो इन दोनों का टोटल क्या आता और देन जीपी क्या निकल के आता? 700 रुपए का। यानी क्लोजिंग स्टॉक में क्योंकि 1100, 1100 में से हम टोटल माइनस करते 400 और जीपी निकल के आता 700, फिर इसके बाद जीपी यहां 100 माइनस करते तो नेट प्रॉफिट आता 600। यानी बिल्कुल सीधा सीधा कनेक्शन है कि अगर हम क्लोजिंग स्टॉक को बढ़ा के लिख देते हैं तो हमारा प्रॉफिट भी बढ़ के आता है, सीधा कनेक्शन है। क्योंकि अगर मैं इसको काट के 100 लिखूं तो नेट प्रॉफिट कितना आएगा? और ये सिर्फ यहीं पे नहीं रुकता, कैपिटल पे भी फर्क डाल देता है ये, क्योंकि यही जाके कहां पे जुड़ जाता है? कैपिटल में। यानी अगर मैं इस एरर को नहीं करता तो मेरा नेट प्रॉफिट होता 600 और कैपिटल आज के डेट पे होता 2600, जो कि ये एज इट इज क्या हो गया, आगे कैरी फॉरवर्ड हो गया। अब मुझे पता अब चला है कि मैंने पीछे ये गलती किया है, अब मुझे यहां पे ठीक करना पड़ेगा ना करंट ईयर में। तो करंट ईयर में ठीक करने के लिए करंट ईयर के किस किस आइटम पे इंपैक्ट पड़ा होगा पीछे की वजह से? एक ओपनिंग स्टॉक पे पड़ा होगा और एक कैपिटल पे पड़ा होगा। यानी करंट ईयर में जो ओपनिंग स्टॉक मैं यहां पे 200 लिख रहा हूं, 200 नहीं लिखना चाहिए था, कितना लिखना चाहिए था? 100 रुपए। यानी इसे काट के मुझे 100 लिखना पड़ेगा करंट ईयर में, यानी या फिर मैं 100 सीधा क्या करूंगा, माइनस कर दूंगा। और जो कैपिटल 2700 लेके चल रहा था, मुझे 2700 लेके नहीं चलना था, मुझे कितना लेके चलना था? 2600। तो यही है आज का एडजस्टमेंट कि अगर हमारा कोई भी क्लोजिंग स्टॉक ओवर वैल्यूड हो या अंडर वैल्यूड हो तो कैसे करेंगे। ओवर वैल्यू का तो समझ में आ गया कि करंट ईयर में दो जगह एंट्री पास कर देंगे, ठीक हो जाएगा। कहां कहां? एक ओपनिंग स्टॉक में और एक कैपिटल में, ये हमारा ठीक हो जाएगा। कंसर्न ये आता है कि मान लो ये अंडर वैल्यूड होता, वैसे बुक में क्वेश्चन नहीं है फिर भी मैं अपनी तरफ से पूछता हूं, मान लो मैंने बोला होता कि इसे मैंने 50 रुपए कम लिखा हुआ है, तो ठीक करते अगर तो ये कितना आता 1250, प्रॉफिट कितना आता और एनपी और कैपिटल। अब करंट ईयर में ठीक क्या करते हैं, ओपनिंग स्टॉक में ऐड और यहाँ पे भी ऐड, यानी जब ओवर वैल्यूड होगा तो करंट ईयर वाले पार्ट में दो जगह एंट्री करेंगे, ओपनिंग स्टॉक में और कैपिटल में। अगर ओवर वैल्यूड हुआ तो माइनस माइनस करना पड़ेगा, लेकिन अंडर वैल्यूड हुआ तो प्लस करना पड़ेगा। तो ओवर वैल्यूड का अगर मैं एडजस्टमेंट की बात करूँ तो इस एडजस्टमेंट का दो इंपैक्ट हो सकता है, या तो स्टॉक दे सकता है हमें ओवर वैल्यूड का, या दे सकता है अंडर वैल्यूड का। अगर ओवर वैल्यूड का एग्जामिनर क्वेश्चन देगा हमें तब भी दो एंट्री करेंगे, और अंडर वैल्यूड का दिया तो, तो भी दो एंट्री जाएगा हमारा। एक तो हो जाएगा ओपनिंग स्टॉक में और यहाँ भी, और बैलेंस शीट में और बैलेंस शीट में, लेकिन फर्क ये है ओवर वैल्यूड में माइनस हो जाएगा और यहाँ भी माइनस हो जाएगा बैलेंस शीट के लाइबिलिटी में, और यहाँ प्लस हो जाएगा और यहाँ बैलेंस शीट में कहाँ प्लस होगा, बैलेंस शीट के कैपिटल में। तो एडजस्टमेंट, अ, लिखना आपका स्टॉक के ऊपर ये भी एडजस्टमेंट आ सकता है, जैसे कि आपके क्वेश्चन नंबर 21 में है। एक बार 21 को देखो आप, 21 में अंडर वैल्यूड वाला है ओवर वैल्यूड वाला है, देखते हैं। ओवरकास्टिंग एक बार एडजस्टमेंट पढ़ लेते हैं। एडजस्टमेंट कहता है it was discover in 1 April 2016। Accounting बोलता है 17 की करो, और ये पिछले साल की बात करता है कि, आ, 1 अप्रैल 2016 में इसको मिला, साल के शुरुआत में ही पता चला कि 31 मार्च 2016, 31 मार्च 2000, देखो यहाँ पे आपको बोलता है कि आप अकाउंटिंग करके दिखाओ 1/4/2016 से लेके, ये हमारा करंट ईयर है, तो 31 मार्च 2016 कौन सा साल होगा, लास्ट ईयर होगा। इकतीस तीन दो मार्च 2016 में was overcast by 1000, however no entry pass in April. कहता है हजार रुपए से मेरा पिछले साल का स्टॉक बढ़ा हुआ था, 31 मार्च का स्टॉक का मतलब पिछले साल का क्लोजिंग स्टॉक बढ़ा हुआ था, तो इंपैक्ट हमें करंट ईयर में रेक्टिफाई करना पड़ेगा। एक ओपनिंग स्टॉक में से क्या करना पड़ेगा, माइनस, और बैलेंस शीट के कैपिटल में से भी हमें माइनस करना पड़ेगा ओवर वैल्यूड ऑफ स्टॉक के नाम से। अब नोट करिए इसे आप।